देसाई गर्जबर्सा तो आज हम जानेंगे देसाई गर्जबर्सा शहर के बारे में देसाई गर्ज वर्षा शहर को नवी वर्षा इस नाम से भी जाना जाता है और यह गर्चिरोली जिले के प्रमुक शहरों में से एक है वर्षा शहर गर्चिरोली जिले के देसाई गर्ज तहसील में स्थित है जो की वैंगंगा नदी के किनारे बसा हुआ है वेंगंगा वर्णसा सिटी की प्रमुक्ष नदी है और यह नदी देशाइगंज और ब्रह्मपुरी इन दो तहसिलों को विभाजित करती है वर्णसा सिटी की लोकसंख्या लगभग 28,000 के करीब है और साक्षर्ता दर 78.79 प्रतिशत है वैसे तो वर्णसा सिटी की अफिशल लांग्विज मराथी है पर कम्यूनिकेशन के लिए हिंदी और मराथी इन दो भाशाओं का ही सबसे ज्यादा प्रयोग किया जाता है रोड कनेक्टिविटी की बात करें तो वर्णसा शहर में से नाशनल हाइवे 353C गुजरता है जो की वर्णसा शहर को गर्णचिरोली सिटी से कनेक्ट करता है गर्णचिरोली हेड़क्वाटर्स से वर्णसा सिटी की दूरी लगभग 57 किलोमेटर है उसके साथ ही आर्मोरी भंडारा हाइवे यहां से गुजरता है जो साकोली से होते हुए जाता है और दुसरा कुर्खिडा नागपुर हाइवे जो की ब्रह्मपुरी से होते हुए जाता है वर्णसा शहर को गर्णचिरोली जिले का शॉपिंग हब भी कहा जाता है यह शहर कपड़ों के व्यापार के लिए बहुत ही प्रसिध है यहां कपड़ों का बाजार बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है जो की affordable price और better quality product प्रोड़क्ट प्रोवाइड करते है दूर दूर से लोग यहां कपड़ों की खरीदारी करने के लिए आते है बायो डाइवर्सिटी पार्क यह वर्सा वन विभाग का एक जैव विविद्दा उद्यान है जो क्यार मोरी रोड पर स्थित है इस पाक में धेर सारे पेड़ पौधे, वनस्पती और उनके अलग-अलग प्रकार देखने को मिलते है यह पाक विविद्द प्रकार के फूल, पेड़ पौधे और नेसरगिक सुन्दर्ता से भरा हुआ है पुतात्मा स्मारक गादन यह वर्णसा नगर परिशद द्वारा बनाया गया एक गादन है, जो क्यार मोरी रोड पर स्थित है यह गादन बच्चों के खेलने की एक मनपसंद जगह है वर्णसा रेलवे स्टेशन वर्णसा रेलवे स्टेशन गर्ची रोली जिले का एक मात्र रेलवे स्टेशन है इस स्टेशन से लगभग 3-4,000 लोग रोजाना ट्रावल करते है यह एक कम्प्लीटली इलेक्ट्रिफाइड रेलवे स्टेशन है जहां पर सारी बेसिक फैसिलिटीज अवेलेबल है इस स्टेशन पर ज्यादातर पैसंजर ट्रेने रुखती है जोकि चंद्रपूर, बलार्शा, वर्णसा और गोंदिया इन रूट्स के बीच में चलती है फवारा चौक फवारा चौक वर्णसा शहर का एक बहुत ही फेमस स्पॉट है यह वर्णसा सिटी के बिलकुल बीचों बीच स्थित है, जहां पर पूरा मार्केट एरिया बसा हुआ है जाड़ी पट्टी रंग भूमी जाड़ी पट्टी रंग भूमी एक बहुत ही नामी नाच्यकला है, जो कि महाराष्ट्रा राज्य के पूर्ग विदर्ग शेत्र में प्रचलित है वर्णसा शहर जाड़ी पट्टी रंग भूमी का एक मुख्य केंद्र है इसके नाच्य, गर्चे रोली, चंद्रपूर, भंडारा और गोंद्या इन जिलों में बहुत ही प्रसिद है यह वानिज्जिक और लोक नाच्य रूप का एक मिश्रण है, जहाँ पर लाइव संगीत एक महत्वपूर्ण हिस्सा है दिवाली के बाद, फसल के मौसम के दौरान, इसके नाच्य गांव गांव में प्रदर्शित किये जाते है इससे लोगों का बहुत ही बढ़िया मनुरंजन होता है तो ये थे वर्णसा शहर की कुछ अमेजिंग फाक्ट्स अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए झाल